हाय फ्रेंड्स, आज बनाते हैं फ्राई mirchi fry mirchi vada pav, भजिया, पकौड़ा, दाल चावल सभी के साथ जाती है। यहाँ तक कि थोड़ा सा भी किसी को तीखा पसंद है और ये वो मिर्ची को देख ले तो बिना हाथ आगे बढ़ाए रह नहीं सकता, क्योंकि ये खाने के स्वाद को बढ़ा देती है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए फिर बनाते हैं। सबसे पहले हरी मिर्ची लेना है। हरी मिर्ची को अच्छे से धो के पोंछ लेना है कि बिल्कुल भी पानी नहीं रहे। अब आप कोई सा भी हरी मिर्ची ले सकते हैं, जो मिर्ची है आपके पास वो ले लें। अब सारे मिर्ची में बीच से कट करना है, चीरा लगाना है। एक भी मिर्ची बिना कट का नहीं रहे। यदि एक भी मिर्ची बिना कट का रहेगा तो तेल में आप जैसे मिर्ची को डालेंगे तो मिर्ची तेल में जाके फट जाएगा और तेल का छींटा पड़ सकता है, इसलिए सारे मिर्ची को कट कर लें। फ्राई मिर्ची एकदम इजी और सिंपल सी रेसिपी है, लेकिन ये खाने के टेस्ट को दुगुना कर देता है। फ्रेंड्स, अगर ये रेसिपी अच्छी लग रही तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें। अब इसी तरह हम सारे मिर्ची को कट कर लेंगे। अब हमने सारे मिर्ची को बीच से कट कर लिया है। अब एक मसाला बनाएंगे जो मिर्ची के टेस्ट को बढ़ाएगा। आधा छोटा चम्मच काला नमक। काला नमक ज़रूर से डालें क्योंकि काला नमक का टेस्ट चटपटा होता है। आधा चम्मच सादा नमक जो हम लोग नॉर्मल सब्जी में यूज़ करते हैं, और एक चौथाई चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। लाल मिर्ची पाउडर सिर्फ कलर के लिए है। आधा चम्मच चाट मसाला पाउडर। अब इन सारे मसाले को मिक्स कर देंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि हरी mirchi fry कर रहे हैं और उसमें लाल मिर्ची पाउडर, तो यहाँ सिर्फ मैं कलर के लिए डाल रही हूँ, पूरी तरह ऑप्शनल है। अब इस तरह से मसाले को हमने मिक्स करके रेडी कर लिया है। अब चलते हैं, हम फ्राई करेंगे मिर्ची को। mirchi fry करने के लिए एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। तेल पूरे अच्छे से गर्म होना चाहिए और तेल की क्वांटिटी थोड़ा सा रखें, बहुत नहीं रखें क्योंकि mirchi fry किया हुआ तेल थोड़ा तीखा हो जाता है। अब इस तरह से मिर्ची को डाल के और दबाएंगे, बस इस तरह से दबाना है। दबाएंगे तो मिर्ची फटेगा नहीं, बस पलटना है। बस इस तरह से एक बार पलटेंगे फिर दबाएंगे और इसी तरह फ्राई करेंगे। तो इसे फ्राई करने में मिर्ची एकदम ही नहीं उड़ के पड़ता है। अब ये mirchi fry हो गया है। बहुत ज़्यादा तेल में डाल के क्रिस्पी नहीं करना है, बस तेल में डालना है और करछी से दबा दबा के फ्राई कर लेना है। है तो एकदम दो मिनट वाली रेसिपी, लेकिन हमारे भारतीय खाना में इसके बगैर अधूरा है। जब तक मिर्ची ना मिले तो खाने में टेस्ट नहीं आता। अब ये फ्राई हो गया है। अब इस mirchi fry के ऊपर हमने जो मसाले को रेडी करके रखा है उसे स्प्रिंकल करेंगे। आप इस mirchi fry को वड़ा पाव, पाव, भजिया, पकौड़ा किसी के साथ भी खा सकते हैं। इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा लाजवाब रहता है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।